You, you, you. California dreaming about you.
So good morning guys आप लोग कैसे हो गाइस कमेंट में बताना मत भूलना। और आपका भाई एकदम चंगा चल रहा है तो यार यहाँ पे अपने पास 16 मिलियन कॉइन्स हैं। तो आप देख सकते हो अपन ने मियामी में लगा लिया है 10 मिलियन का गेम। तो यार देखते हैं जीतते हैं कि हारते हैं। यार वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो बहुत ही मज़ेदार बनी है। आप लोग सोचोगे भाई गेम, मैंने तीन गेम जीती है, ठीक है, एक रोम और एक टेन मिलियन का ये, एक फिफ्टीन मिलियन का मुंबई टेबल। तो यार एंड तक देखना वीडियो, बहुत ही मज़ा आ जाएगा। और भाई कमेंट किया करो यार, और आप लोग देखते हो गाइस तो लाइक नहीं करते हो, लाइक तो कर दिया करो यार। एक लाइक बटन हिट करने से अपने को मोटिवेट मिलता है कि भाई हाँ लोग बंदे इंटरेस्टेड हैं। और यार आप लोग क्या कर रहे हो यार, अभी चैलेंज दो, थो, थोड़ा अभी बिजी हूँ, थोड़ा एग्जाम शेड्यूल चल रहा है, तो यार आज फ्री हो जाऊँगा, तो आज लास्ट है, तो उसके बाद नाइनटीन जनवरी से एग्ज़ाम है, तो यार थोड़ा सा चैलेंज दो, अपन कंप्लीट करने की ट्राई करेंगे और भाई पढ़ाई भी करेंगे साथ में, तो जल्दी से चैलेंज दो यार। और यहाँ पे भाई खेल रहे हैं, फाइव सिक्सटीन लेवल है, भाई का नाम है ए बी डी, पता नहीं क्या है, आबेद भी हो सकता है, बंदे ने आई नहीं लिखा है बीच में। और यहाँ पे भाई मेरे को तो लगता है गेम सिंपल सिंपल फिनिश है, बट ये पोजीशन मैंने देखा ना, मैंने बोला भाई वाइट बॉल स्क्रैच होनी है, फ्रंट स्पिन यूज़ करेगा बंदा, पता है मेरे को। Front right left spin use किया, फ्रंट लेफ्ट स्पिन यूज़ किया और बंदा खुद स्क्रैच हो गया यहाँ पे, और अपने को मौका दिया कि भाई गेम आप जीत के लेके जा सकते हो। तो यार अपन ने बोला भाई बेशक गेम जीत के जाएंगे और मज़े करके जाएंगे। और अगर बैकग्राउंड में वॉइस आ रही है तो सॉरी फॉर that भाई, मॉर्निंग का टाइम है, चिड़ियों की आवाज़, गानों की आवाज़ आते रहती है और पूजा भी होते रहती है, तो भाई कुछ नहीं कर सकते ना, तो सॉरी फॉर that अगर वॉइस आ रही है तो। और यहाँ पे अपन ब्राउन बॉल प्ले करेंगे, थोड़ा सा राइट बैक स्पिन यूज़ करके, ताकि बॉल पीछे की तरफ और आए। और देख सकते हो पीछे की तरफ आ गई है, तो यार अपन येलो आसानी से प्ले कर सकते हैं। जब अपने को ऐसा पोजीशन मिलता है तो अपने को यूज़ करना चाहिए लेफ्ट स्पिन, ताकि बॉल एक ही स्ट्रेट फॉरवर्ड ट्राई करे, ठीक है। ज़्यादा लेफ्ट नहीं यूज़ करना, ज़्यादा लेफ्ट यूज़ करोगे तो आपकी वाइट बॉल स्क्रैच हो जाएगी। अभी देखो यार बॉल सीधा स्ट्रेट टू स्ट्रेट जाएगी, देख रहे हो। अगर आप यही यूज़ नहीं करते तो टॉप मिडिल में घुस जाती भाई, तो पंगे हो जाते। तो यहाँ पे तुम्हारे भाई ने जीत गया एक गेम, और दूसरा गेम लगाएंगे रोम के अंदर। और देखो यार अपने पास 26 मिलियन हो गए हैं और ये 4 मिलियन जीतते की हो जाएंगे अपने पास 30 मिलियन। तो यार एक रोम हार जाते हैं, फिर इसके बाद वो नहीं डाली है मैंने, एक रोम हार जाते हैं तो यार ब्लैक बॉल अपनी चले जाती है, वो बंदा ब्रेक यूज़ नहीं करता और डायरेक्ट अपन ब्रेक खोलते हैं तो ब्लैक बॉल टॉप मिडिल में घुस जाती है। तो यार उस तरीके से आ रहे बहुत ही गंदी तरीके से।
तो मैं मैं ध्यान से उतर गया था, जहन से उतर गया था मेरे। तो मेरे को भी याद नहीं आया भाई ऐसा ऐसे भी प्ले करेंगे लोग। तो वहाँ पे वो गेम मैंने कट कर दिया है और उसके बाद में ये रोम खेला था मैं पहले, उससे पहले, उसके बाद में वो गेम हारा था। और यहाँ पे भाई ब्लैक बॉल की पोजीशन एकदम पॉकेट के पास है और बंदा क्या करता है देखो यार, आखिरी में देखो, आखिरी तक देखना वीडियो को। और इस रोम के टेबल पे बंदा क्या करता है यार मतलब कोई नूब भी होगा तो भी उसको भी समझ में आएगा भाई हाँ भाई ब्लैक बॉल जा सकती है, ऐसे मारने पे, ऐसे मारने पे ब्लैक बॉल जाएगी, कंपलसरी जाएगी। बट यार यहाँ पे बंदे को कुछ समझ में आता नहीं है, बंदा बैंक शॉट खेलने जाता है, उसकी बॉल फंसी होती है, ब्लैक घुस जाती है। और ये भी अपने को आसानी से फोर मिलियन मतलब एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो यार ऐसे ही प्ले किया करो, बहुत मज़े की बात है। तो यार आराम आराम से प्ले किया करो, कोई ये नहीं है आपने दो गेम हारे चार चार मिलियन के डायरेक्ट आपने टेन मिलियन में लगा लिया सोलो टॉर्च में, बोलोगे मैं जीतूंगा कवर हो जाएगा। तो यार उसमें प्लेयर्स आते हैं भाई, डिप्रेशन में जाओगे, फिर उसको प्ले करोगे, फिर कॉइन्स लूज़ कर जाओगे, जितने भी हैं वो भी चले जाएंगे। पाँच मिलियन ही है भाई, पाँच मिलियन से सब्र करो ना, आपके पास रूम खेलने उतना है। अगर आप डायरेक्ट बैंकॉक लगा लेते हो दो तीन लाख बचेंगे अपने पास। अगर आप हारते हो तो, जीतते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर हार गए तो भाई दो तीन लाख। फिर मतलब टोरंटो टेबल में, मियामी के हंड्रेड मिलियन, एक लाख के, एक लाख में, तो उसमें प्ले करना पड़ेगा ना, हंड्रेड लाख सॉरी, तो उसमें प्ले करना पड़ेगा ना भाई। उससे बेटर है कि आप हल्का हल्का प्ले करो सेंग्रेली में और पेरिस में, इसमें प्ले करो, आपको नहीं आ रहा है तो इनडायरेक्ट। तो बोलने का मतलब ये है कि ज़्यादा लंबे मत सोचो। लोग बनाते हैं भाई, जो वीडियो बनाते हैं यूट्यूब के लिए, वो 75 मिलियन आप देखा होगा 75 मिलियन ही रखते हैं, जस्ट 75 मिलियन से बना लेते हैं। तो यार उसके पास एक पर्सनल अकाउंट होता है, अगर वो हार जाता है भी तो भाई एक आधे घंटे में फिर 75 मिलियन ट्रांसफ़र करके फिर वीडियो बनाएगा, एक आध गेम तो जीत ही जाएगा। तो भाई वो लोग उस तरीके से प्ले करते हैं, तो उनका देख के मत जाओ यार आप लोग डायरेक्ट एक गेम के उतना। भाई मैं ये ये नहीं बोलूँगा कि भाई वही बंदा जीतता है, एक ही गेम लगाए हो और वेनिस में आपको चांस मिलता है, मिलता ही नहीं है भाई चांस। अभी छोटे लेवल का अकाउंट का पता नहीं, बट यार बड़े लेवल के अकाउंट्स जब लेके जाते हो ना, प्लेयर्स ऐसे आते हैं कि भाई सीधा डिनाइल मार देते हैं। आप सोचो यार लंदन में अभी डिनाइल पड़ने लगा है तो उसमें क्यों नहीं पड़ेगा। <clears throat> तो ये सीन है। और यहाँ पे मुंबई में 349 लेवल का बंदा गिर गया है, क्लब ड्रीम करके बंदे का क्लब है। तो और यहाँ पे बंदे का ही ब्रेक है भाई, तो यार देखते हैं बंदे बंदा डिनाइल मार पाता है या नहीं। तो भाई यहाँ पे कैल्शियम ब्रेक नॉर्मली यूज़ किया, जस्ट पॉट हुई है एक बॉल। और भाई देख सकते हो यार मतलब कुछ इस तरह का ब्रेक हुआ है ना, मतलब यार पहले मेरे हिसाब से तो भाई इसको ग्रीन क्लियर कर लेनी चाहिए और उसके बाद में भाई रेड ब्राउन के साथ किसी के भी साथ जा सकता है। बट यहाँ पे अगर ग्रीन बाद में प्ले करता है तो भाई इसके लिए दिक्कत साबित हो सकती है। अभी देखो यार क्या कुछ करता है, सारे बॉल्स ओपन है गाइस, मतलब सॉलिड के जितने भी बॉल्स हैं ना, सारे बॉल्स एक तरफ है, स्ट्रेप्स के जितने भी बॉल हैं वो एक तरफ है। तो यार बहुत ही मज़े वाली बात है। और यहाँ पे पर्पल बॉल प्ले कर रहा है राइट डाउन पॉकेट में। और भाई मेरे को गेम को देख के हंसी आ रही है कि भाई यार ये आसान सा गेम है भाई, ये गलत हो गया अपने साथ। मतलब भाई सीधा सीधा प्ले करके कोई भी चले जाएगा, मतलब बच्चे को भी दे दो तो भाई वो भी ये गेम क्लियर कर सकता है। और भाई इसको ग्रीन प्ले कर लेना चाहिए, मैं यही रिकमेंड करता हूँ कि भाई ग्रीन प्ले कर लेना चाहिए। बट यहाँ पे अभी ग्रीन को नहीं प्ले कर सकता, अभी उन्हें ब्राउन को प्ले करेगा। और यहाँ पे बहुत ही अच्छा सोच समझ के फैसला लिया है बंदे ने। बट यार रेड को भी प्ले करना ज़रूरी है, वरना भाई आप डिप्रेशन में जाते हो ग्रीन के। तो अगर आपको चांस मिलता नहीं है ग्रीन प्ले करने का तो आप टॉप राइट में प्ले करोगे, जैसे कि मैंने बोला टॉप राइट, तो top right pocket is call करेगा ग्रीन के लिए, क्योंकि भाई रेड तो आसानी है ना। तो यहाँ पे रेड प्ले करके भी भाई ग्रीन को टॉप मिडिल में प्ले कर सकता था, बट यार बंदे का माइंडसेट बोला ना, मैं कल ही बोला बंदे का माइंडसेट अलग होता है, बंदा थिंकिंग अलग करता है, सब एक जैसा नहीं होता है। और यहाँ पे मेरे को ऐसे क्यों लग रहा है मिस हो जाएगी, कॉर्नर को लग के निकल जाएगी। और right left back spin use किया और यहाँ बॉल बाहर आ गई और टॉप मिडिल में घुस गई। तो भाई ये सीन हो गया बंदे के साथ में। तो यार अभी गेम जीतना अपन लाजमी सी बात है। और भाई सारे बॉल्स अपने ओपन है। और पहले भाई red to red to yellow play करेंगे, ठीक है। पहले डिफ़िकल्ट्स जो बॉल होते हैं ना उसको क्लियर कर लेने चाहिए। जब आप डिफ़िकल्ट्स बॉल क्लियर कर लेते हो उसके बाद में आपको बहुत ही आसान सा आसान सा मिल जाता है कि भाई हाँ बॉल सारे आसान है, ठीक है। अगर आप पहले आसान आसान प्ले कर लोगे फिर बाद में दिक्कत दे सकती है। जैसे कि भाई बर्लिन खेल रहे हो, आपने ब्लैक की पोजीशन नहीं देखी है, आपको सभी सीधा सीधा दिख रहा है, सभी सभी सीधा सीधा प्ले कर लिया। जब आपकी ब्लैक की बारी आती है तो बहुत लोग मिस कर देते हैं वो चांस। क्यों मिस कर देते हैं? क्योंकि उन्होंने ब्लैक के बारे में सोचा ही नहीं भाई। उन्होंने पहले सारे बॉल्स के बारे में सोचा, पहले ब्लैक के बारे में सोचो, पहले ब्लैक को निकालो, ब्लैक को आसान सा बनाओ, उसके बाद में सब बॉल पॉट करो। मैं ये नहीं बोलता बॉल्स को भी पॉट करो, ब्लैक को भी हटाओ वहाँ से, जो चिपके हुई रहती है ना उसको हटा दो वहाँ से, और आपको बहुत ही आसान सा मिल जाएगा, सिंपल सा पोजीशन मिल जाएगा। बड़े प्लेयर्स ऐसे ही करते हैं, आप लोग देखते हो वीडियो तो बड़े प्लेयर्स वैसे ही करते हैं। अभी आप वेनिस में जाओगे, अगर उनका ब्लैक बॉल फंसा है ना भाई, वो कहीं से भी निकाल लेंगे स्पिन की मदद से। तो यार ये बात है। तो यहाँ पे अपन ने बॉल सारे पॉट करने पे तुल गए और यहाँ पे पर्पल से पर्पल प्ले करेंगे। और भाई यहाँ पे ब्लैक को थोड़ा सा धक्का लगेगा और ब्लैक स्क्रैच भी हो सकता है मेरे हिसाब से ज़्यादा फोर्स यूज़ करने पे, तो भाई अपन कम ही यूज़ करेंगे। और यहाँ पे ब्लैक को लग गया है और भाई ब्लैक को लगने के बाद में ऐसा पता नहीं स्क्रैच नहीं हुआ, बहुत ही अच्छी बात है। और ग्रीन को प्ले करेंगे, वैसे ही you win आता है। और यहाँ पे अपन ने गेम जीत गया है। तो यार ये था वीडियो का आखिरी scene and thank you for watching, bye bye to all, take care guys. और थर्टी नाइन मिलियन हो चुके हैं इंशाल्लाह। Thank you for watching, bye bye to all.